Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए PEDAGOGY के क्वेश्चन नंबर 11 से क्वेश्चन नंबर 20 तक के सॉल्यूशंस लेकर आई हूँ, क्योंकि हम 2018 का क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 10 तक का डिस्कशन पहले ही कर चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। हमारा क्वेश्चन नंबर 11 है, अपने अनुभवों और लक्षणों के आधार पर उपकरणों में खराबी के कारण की परिकल्पना का परीक्षण कर रवि उपकरणों की मरम्मत करता है, तो वो उपयोग करता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, अनुमानी विधि। मतलब उपकरण को देखकर, उपकरण का निरीक्षण करके अगर वो उपकरण को ठीक करने की कोशिश कर रहा है तो इस विधि को हम अनुमानी विधि कहेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिव्या अक्सर निर्देशित कार्यों को छोटे-छोटे हिस्सों में विभाजित कर आसान बना लेती है, वह उपयोग करती है। इसका राइट आंसर है उपलक्ष्य विश्लेषण विधि का। इसका मतलब है दिव्या जो बड़े-बड़े टारगेट होते हैं, बड़े-बड़े जो कार्य होते हैं, उनको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लेती है और फिर उन छोटे-छोटे कार्यों को संपन्न करती है। इसे हम कहते हैं उपलक्ष्य विश्लेषण विधि। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पुरुष और महिला की भूमिकाओं का निर्धारण समाज करता है, यह कथन बताता है कि, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, लैंगिकता एक सामाजिक अवतरण है। इसका मतलब है कौन सा काम पुरुष करेगा और कौन सा काम महिला करेगी, इसका विभाजन समाज द्वारा ही किया गया है, क्योंकि ये समाज के द्वारा ही अवतरित है। इसे भगवान ने नहीं बनाया, इसने सम, इसे समाज ने बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेडिंग, कोडिंग, अंकन और क्रेडिट संचय प्रणाली खालिस्तान के कुछ उदाहरण हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि के आकलन की गणन विधि। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, अधिगमनकर्ताओं की उपलब्धि का आकलन शिक्षकों की सहायता करता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, शिक्षण अधिगम विधियों की प्रभावशाल, प्रभावशीलता का मूल्यांकन करने में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, समावेशी शिक्षा खालिस्तान के सिद्धांत पर आधारित है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, समता एवं समान अवसर पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम वर्ष खालिस्तान में लागू हुआ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, 2016 में। दिव्यांगजन का जो अधिकार अधिनियम है वो 2016 में लागू हुआ है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, व्यक्तिगत विविधताओं वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए ऐसे विद्यालय होना चाहिए जहां शिक्षक, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 2, जहां शिक्षक विविध अधिगम आवश्यकताओं के अनुसार विभिन्न शिक्षण अधिगम प्रणालियों का प्रयोग करके प्रशिक्षित करें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 दिव्यांग बच्चों की निःशुल्क शिक्षा के अधिकार को सुनिश्चित करता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1, 6 वर्ष से 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए। हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, विविध अधिगमकर्ताओं के लिए सुगम्य स्वरूपों में शिक्षण अधिगम सामग्रियां प्रदान करने का तात्पर्य खालिस्तान से है। इसका राइट आंसर है अधिगम की सार्वभौमिक संरचना। तो ये था क्वेश्चन नंबर 11 से क्वेश्चन नंबर 20 तक का सॉल्यूशन, जो कि PEDAGOGY के क्वेश्चन है और ये पेपर नंबर 2 का सॉल्यूशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर, क्वेश्चन नंबर 21 से क्वेश्चन नंबर 30 तक का जो वीडियो है हम आने वाले 2-3 दिनों में देखेंगे। तब तक के लिए अच्छे से पढ़िए। Thank you.